तीमत्यूस के नाम पॉलुस प्रेरित की पहली पत्री छटवा अंध्याएं जितने दास जुए के नीचे हैं वे अपने अपने स्वामी को बड़े आदर के योग्य जाने ताकि परमेश्वर के नाम और उपदेश की निंदा न हो और जिनके स्वामी विश्वासी हैं इन्हें वे भाई होने के कारण तुछ न जाने बरन उनकी और भी सेवा करें क्योंक बातों को और उस उपदेश को नहीं मानता जो भक्ति की अनुसार है तो वे अभिमानी हो गया और कुछ नहीं जानता वरन उसे विवाद और शब्दों पर तरक करने का रोग है जिन से डाह और जगले और निंदा की बाते और बुरे-बुरे संधे और उन मनिश्यों में व भक्ति कमाई का द्वार है पर संतोष सहित भक्ति बड़ी कमाई है क्योंकि ना हम जगत में कुछ लाएं हैं और ना कुछ ले जा सकते हैं और यदि हमारे पास खाने और पहनने को हो तो इनी पर संतोष करना चाहिए पर जो धनी होना चाहते हैं वे ऐसी परिक्षा और जो मनुश्यों को बिगार देती हैं और विनाश के समुद्र में दुबा देती हैं। की अच्छी कुष्टी लड और उस अनंत जीवन को धरले जिसके लिए तू बुलाया गया और बहुत कवाहों के सामने अच्छा अंगिकार किया था। जिसे वे ठीक समयों में दिखाएगा जो परम धन्य और अद्वैत अधिपती और राजाओं का राजा और प्रभुओं का प्रभु है। और अमरता केवल उसी की है और वह अगम जोती में रहता है और ना उसे किसी मनुष ने देखा और ना कभी देख सकता है। उसकी प्रतिष्ठा और राज्य युगानी उग्रहेगा। आमीन इस संसार के धनवानों को आग्या दे कि वे अभिमानी न हों और चंचल धन पर आशा न रखें परंतु परमेश्वर पर जो हमारे सुख के लिए सब कुछ बहुतायत से देता है और भलाई करें और भले कामों में धनी बने और उदार और सहायता देने में ततपर हों और आगे के लिए एक अच्छी नेव डाल रखें कि सत्य जीवन को वश में कर लें हे तिमुथियूस इस थाती की रखवाली कर और जिस ग्यान को ग्यान कहना ही भूल है उसके अशुध बकवाद और विरोध की बातों से परे रहे कितने इस ग्यान का अंगिकार करके विश से भटक गए हैं तुम पर अनुग्रह होता रहे।